नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके learning platform StudY AddicteD Academy में। इस वीडियो में हम जो है फोर्थ चैप्टर डिस्कस करेंगे Modern_Indian_History का स्पेक्ट्रम से, that is India On the Eve of British Conquest, British विजय की पूर्व संध्या पर भारत। तो ये नाम है इस चैप्टर का और काफ़ी महत्वपूर्ण ये चैप्टर है, काफ़ी बड़ा चैप्टर है, इसलिए इसमें हम इसमें पार्ट फर्स्ट इसमें हम डिस्कस करेंगे। और इससे पहले देखिए हमने चैप्टर थर्ड जो है डिस्कस किया हुआ है Modern_Indian_History का स्पेक्ट्रम से, तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है। इसमें हम डायरेक्ट स्पेक्ट्रम से जो है Modern_Indian_History जो है डिस्कस करते हैं। तो देखिए क्या होता है, जो फर्स्ट हाफ जो थी एटीन सेंचुरी की, it saw the decline of the mighty Mughals who had been the envy of their contemporaries for almost two centuries. तो देखिए अठारहवीं शताब्दी का जो पहला जो हाफ था, पहला जो पूर्वार्ध था, इसमें जो शक्तिशाली जो मुगल थे इनका जो है पतन हुआ, इनका डिक्लाइन हुआ। और मुगलों के द्वारा देखिए लगभग दो शताब्दियों तक जो है अपने जो समकालीन थे इनसे ये मुगल जो है ईर्ष्या करते थे। लगभग दो शताब्दियों तक जो है इनका जो है अपने जो भी समकालीन रहते थे उनसे ईर्ष्या रहती थी, उनके साथ इनके युद्ध रह-, रहते थे। और काफी बड़ा देखिए एक माइटी जो है मुगल अंपायर था, दिल्ली जो है इसका सेंटर था और काफी ज्यादा फैला हुआ मुगल जो अंपायर था। और देखिए औरंगजेब का जो शासनकाल था सोलह सौ अट्ठावन से सतारह सौ सात तक, it proved to be signify the beginning of the end of the Mughal rule in India. तो जो औरंगजेब का शासनकाल था इसने भारत में मुगल शासन के अंत की शुरुआत, अ, जो है कर दी थी आपकी। ये जो है मुगल, अ, साम्राज्य की अंत का जो है एक प्रतीक जो है साबित हुआ था आपका रिगेन ऑफ औरंगजेब। और देखिए ये तर्क दिया जाता है कि जो औरंगजेब की जो मिसगाइडेड जो पॉलिसी थी, औरंगजेब की जो गलत जो नीतियां थी, उनके द्वारा क्या था कि जो मुगल जो साम्राज्य था इसने अपनी स्टेबिलिटी, अपनी स्थिरता को खो दिया था। इसके साथ साथ ये काफी ज्यादा जो आपका क्या हो गया था, कमजोर हो गया था। और देखिए औरंगजेब की मृत्यु के बाद देखिए क्या हुआ कि ये जो इनका जो पतन का जो मोमेंटम है, जो गति है, ये जो है और ज्यादा जो है तेज हो गई थी। और बाद में जो सक्सेसिव जो वार जो रहे सक्सेशन के बाद में जो उत्तराधिकार के जो युद्ध हुए और उसके बाद जो कमजोर जो शासक जो बने, उसके कारण जो है मुगल साम्राज्य की, अ, गिरावट में जो है जो है तेजी आई। और मोहम्मद, अ, मोहम्मद शाह जो रूलर थे आपके, अ, मुगल जो है राजा थे सतारह सौ उन्नीस से सतारह सौ अड़तालीस तक, इनके द्वारा देखिए एक बहुत ही लंबी अवधि तक जो उनतीस वर्षों तक जो है इनके द्वारा जो है एक जो है राज किया गया, शासन किया गया। लेकिन फिर भी जो है जो इंपीरिकल जो फॉर्च्यून थे, जो शाही जो भाग्य था, उसका इससे किसी प्रकार का पुनरुद्धार नहीं हुआ, इससे इनके किसी प्रकार के जो है मुगल साम्राज्य का भाग्य ठीक नहीं हुआ, क्योंकि ये जो मोहम्मद शाह जो थे ये क्या थे, एक इनकम्पिटेंट जो है रूलर थे, एक जो है अक्षम, अ, अक्ष-, असक्षम जो है कि जो है शासक थे। तो मुगल अंपायर जो है आपका जो है डिक्लाइन होता रहा। इनके उनतीस वर्ष के शासनकाल में भी कोई भी ऐसी, अ, जो है चेंजिंग नहीं हो पाई। और देखिए मोहम्मद शाह के ही काल में, मोहम्मद शाह के ही रिगेन में जो है, अ, कुछ एक जो इंडिपेंडेंट जो स्टेट्स हैं, कुछ एक जो स्वतंत्र जो राज्य हैं ये स्थापित हुए, जिसमें आपके हैदराबाद, बंगाल और अवध और पंजाब जो है महत्वपूर्ण जो है आपके स्वतंत्र राज्यों की जो है स्थापना हुई, यानी कि एक डिसइंटीग्रेशन जो है आपकी मुगल साम्राज्य की जो शुरू हो गई थी।
और बहुत सारे जो देखिए लोकल जो चीफ थे स्थानीय जो सरदार थे, इनके द्वारा देखिए अपनी इंडिपेंडेंस जो है ये असर्ट कर रहे थे, अपनी जो स्वतंत्रता है इसका ये दावा कर रहे थे। और इसके साथ साथ देखिए जो मराठा जो थे, इन्होंने भी जो है अपनी शाही विरासत को हासिल करने के लिए जो अपना प्रयास जो है शुरू कर दिया था। Maratha began to make their bid to inherit the imperial mantle तो ये भी आपने ध्यान रखना, मराठा भी जो है अपने लिए जो है शाही विरासत जो हासिल करने का जो प्रयास कर रहे थे। पहले इन्होंने महाराष्ट्र में की, उसके बाद ये आसपास के एरिया में भी जो है इनके द्वारा जो है युद्ध लड़े गए, अपनी जो एरिया है उसको एक्सपेंड किया गया। अब देखिए चैलेंजेस क्या क्या थे मुगल्स, तो मुगल साम्राज्य के सामने देखिए क्या क्या चैलेंजेस थे, क्या क्या चुनौतियाँ थी, इनको हम देखेंगे। तो देखिए कुछ एक जो है बाहरी जो है कुछ चुनौतियाँ थी। इसमें देखिए पहला है कि in the absence of internal strength, तो देखिए अब इनकी जो इंटरनल जो स्ट्रेंथ थी वो नहीं रही थी, तो मुगल्स के द्वारा कोई भी एक जो है टफ फ्रंट जो है एक्सटर्नल चैलेंज के अगेंस्ट जो है नहीं लिया जा रहा था, जिसके कारण क्या हुआ कि बहुत सारे जो है इनके ऊपर जो है युद्ध हुए, बहुत सारे इनके ऊपर जो है हमले हुए, और ये ज्यादातर जो नॉर्थ वेस्टर्न रीजन से हुए। तो देखिए नॉर्थ वेस्टर्न रीजन कौन सा हो जाएगा आपका, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये हमारा नॉर्थ है और ये साउथ है। तो नॉर्थ वेस्ट यानी कि प्रेजेंट जहाँ पर आपको पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो देखने को मिलता है मैप में, तो वो हमारा जो है नॉर्थ वेस्ट यानी कि उत्तर पश्चिमी जो साइड थी, यहाँ से जो है काफी ज्यादा जो इनके ऊपर जो हमले हुए। और जो नॉर्थ वेस्टर्न जो बॉर्डर था, जो उत्तर पश्चिमी जो इनकी सीमा थी, इसको मुगल्स के द्वारा क्या किया गया था, निग्लेक्ट किया गया था, इसको इनके द्वारा जो है इग्नोर कर दिया गया था लेटर मुगल्स के द्वारा। और कोई भी ज्यादा इनके द्वारा जो है प्रयास नहीं किए गए थे कि हमने जो है इसको जो प्रोटेक्ट करना है इस सीमा को। तो इसका फायदा देखिए नादिर शाह के द्वारा जो है उठाया गया। एक बार थोड़ा सा देखिए आप मैप से थोड़ा सा इस चीज को समझने की कोशिश कीजिए। तो देखिए ये हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट, इसमें आपका पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और श्रीलंका आ जाएगा। तो इस तरह का ये जो उस दौरान रीजन था। तो जो नॉर्थ वेस्टर्न जो रीजन है, ये जो मैं कर्सर इस तरह से आपके लिए घुमा रहा हूँ, ये सारे सारे नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में थे, ईरान, अफगानिस्तान वगैरह प्रेजेंट डे में। तो ये नॉर्थ वेस्टर्न की तरफ ये जो थी, और ये जो सीमा जो है नॉर्थ वेस्टर्न सीमा जो इस तरफ थी आपकी मुगल्स की। तो जो पर्शियन जो अंपायर था, जो कि ईरान के जो है आसपास था, ईरान के आसपास जो पर्शियन अंपायर था, तो पर्शियन जो पर्शियन के जो राजा थे नादिर शाह, उनके द्वारा जो इस तरह से नॉर्थ वेस्ट की तरफ से जो अटैक किया गया। तो देखिए ये उस दौरान जो है आपका जो है इंडियन सब कॉन्टिनेंट था, इस तरह से काफी बड़ा ये था इंडियन सब कॉन्टिनेंट। तो इस तरह से मैं सिर्फ और सिर्फ एक रफली स्क्रैच आपको बता रहा हूं ताकि आपको एक समझ आ जाए। तो नॉर्थ वेस्टर्न की यहाँ पर बात चली है उत्तर पश्चिम की, तो देखिए ये इस डायरेक्शन है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है और ये साउथ है। तो ये पूरब है, ये पश्चिम है, ये उत्तर है और ये दक्षिण है। तो नॉर्थ वेस्ट की जो बात चली हुई है, तो इस डायरेक्शन की बात चली है, यानी कि पर्शिया का जो राजा था नादिर शाह, अब जब वो बॉर्डर इनके जो है कमजोर थे मुगल्स के, मुगल की जो सीमाएँ थी जब ये कमजोर थी, और लेटर जो मुगल जो राजा थे उनके द्वारा कोई भी खास जो है एफर्ट्स नहीं किए गए इसको मजबूत करने के लिए इस बॉर्डर को, तो ये बॉर्डर जो है एक तरह का एक जो है फ्रेजाइल बॉर्डर बन गया था, कमजोर बॉर्डर बन गया था। तो पर्शिया के जो राजा थे आपके नादिर शाह, उनके द्वारा जो है इसका जो है फायदा उठाया गया और भारत के ऊपर इनके द्वारा जो सतारह सौ अठतीस से उनतालीस में जो आक्रमण किया गया। और इनके द्वारा जो देखिए सबसे पहले जो है इनके द्वारा लाहौर को जीता गया। इसके साथ साथ इनके द्वारा जो है मुगल आर्मी को जो करनाल पंजाब में जो है करनाल प्रेजेंट हरियाणा में है तो करनाल को जो है इन्होंने तेरह फरवरी सतारह सौ उनतालीस को जो है जीत लिया। तो एक बार आप मैप में देख लीजिए तो लाहौर में थोड़ा सा आपको मैप देखना तो ये आप इस तरह यहाँ पर देख सकते हैं लाहौर तो पर्शिया से इनके द्वारा देखिए इस तरह से अटैक किया गया नदीर शाह के द्वारा उस दौरान, और सबसे पहले इनके द्वारा लाहौर को जो है जीता गया। उसके बाद देखिए लाहौर को जीतने के बाद ये जो है आपके करनाल तक जो यहाँ पर पहुँच गए थे तो करनाल जो है आपका प्रेजेंट डे जो है आपके हरियाणा में है, और यहाँ पर पानीपत भी आप देख रहे हैं, पानीपत भी आपका हरियाणा में स्थित है, और दिल्ली ये सेंटर था मुगल सल्तनत का। तो देखिए इस दौरान जो मुगलों के जो राजा थे ये मोहम्मद शाह थे, तो बाद में क्या होता है कि मोहम्मद शाह को जो है कैप्चर कर लिया जाता है, मोहम्मद शाह को जो है पकड़ लिया जाता है, और दिल्ली को देखिए लूटा जाता है और डिवास्टेड यानी कि दिल्ली को जो है तबाह किया जाता है, यानी कि दिल्ली को लूट भी लिया जाता है और दिल्ली को तबाह कर दिया जाता है। तबाह मतलब जो भी वहां पर चीजें आती है उनको तोड़ फोड़ दिया जाता है, बिल्डिंगों को तोड़ तोड़ फोड़ दिया जाता है, यानी कि एक तरह से तबाही दिल्ली की की जाती है। और देखिए एक एस्टिमेट की अगर हम बात करें, एक अनुमान के अनुसार अगर हम चलें तो पीकॉक थ्रोन, मयूर सिंहासन, इसके साथ साथ कोहिनूर, कोहिनूर जो हीरा था, और सत्तर करोड़ रुपए जो है अमीरों की जो है तिजोरियों से जो है कलेक्ट करके जो है आपके जो है नदीर शाह जो है अपने साथ जो है ले गए थे। तो ये आपने ध्यान रखना। इसके साथ साथ देखिए नदीर शाह ने जो है स्ट्रेटेजिकली जो इंपॉर्टेंट जो मुगल टेरिटरी थी to the west of Indus including Kabul, ये अपने अधीन जो कर दी थी। तो नदीर शाह ने क्या किया कि काबुल सहित सिंधु के पश्चिमी जो रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण जो मुगल जो क्षेत्र थे उनको जो हासिल कर लिया था। Thus India once again become the vulnerable to attacks from the north east. तो इस तरह से भारत क्या हो गया, एक बार फिर से उत्तर पश्चिम से होने वाली जो मैंने आपको डायरेक्शन अभी बताई, तो उत्तर पश्चिम से होने वाले हमलों के लिए जो है असुरक्षित हो गया। अब देखिए नेक्स्ट रूलर आए आपके अहमद अहमद शाह अब्दाली और अहमद शाह दुरानी। तो अहमद शाह अब्दाली या अहमद शाह दुरानी आ, इनको जो है इलेक्टेड किया गया था successor of Nadir Shah. I make pardon, जो अब्दुल शाह अब्दाली थे ये जो आपके नदीर शाह के जो उत्तराधिकारी, तो देखिए नदीर शाह की जो है मृत्यु हो जाती है आपकी सतारह सौ सैंतालीस में। तो उसके बाद जो है ये जो है अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह दुरानी को जो है इनके जो है आपके उत्तराधिकारी जो है इनको जो चुना जाता है। और इनके द्वारा क्या किया जाता है, सतारह सौ अड़तालीस से सतारह सौ सतासठ के बीच में कई बार जो है भारत के ऊपर जो है ये जो है अटैक करते हैं, इन्वेडेड का मतलब अटैक करते हैं, यानी कि कई बार ये जो भारत के ऊपर जो आक्रमण करते हैं। और उन्नीस सौ इक्यावन बावन में क्या होता है, देखिए इनके द्वारा देखिए कंटिन्यूसली हैरेस्ट किया जाता है मुगल्स को। तो मुगलों को जब ये लगातार जो है परेशान करते हैं तो सतारह सौ इक्यावन बावन में शांति को जो है खरीदने के लिए या शांति को लाने के लिए मुगल्स क्या करते हैं, इनको जो है पंजाब जो है इनको जो है दे देते हैं, इसमें पूर्ण गलत है, तो पंजाब को जो है ये जो है इन्हें जो सौंप देते हैं। तो ये आपने ध्यान में रखना। नदीर शाह के बाद जो है आपके इनके उत्तराधिकारी अहमद शाह अब्दाली बनते हैं और नदीर शाह की डेथ के बाद ये भारत में जो है लगभग सतारह सौ अड़तालीस से सतारह सौ साठ तक बहुत बार जो ये हमले करते हैं और ये लगातार मुगलों को क्या करते हैं, परेशान करते हैं। तो मुगल जो है शांति के लिए क्या करते हैं, सतारह सौ इक्यावन बावन में पंजाब को इनको जो है दे देते हैं। इसके बाद सतारह सौ सत्तावन में क्या होता है, अहमद शाह अब्दाली जो है आपके दिल्ली को कैप्चर कर लेते हैं और एक अफगान केयरटेकर जो है अपना पीछे से यहाँ छोड़ देते हैं। तो अब्दाली, तो सतारह सौ में अब्दाली ने क्या कर लिया, आपके दिल्ली पे कब्जा कर लिया।
और मुगल सम्राट, मुगल एम्परर के लिए केयर टेकर रखते थे, मुगल सम्राट की देखभाल के लिए एक अफगान कारोबार को जो है वहाँ पर जो है छोड़ देते हैं। और अपनी रिटर्न से पहले, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, अपनी रिटर्न से पहले, अपनी वापसी से पहले जो अहमद शाह अब्दाली हैं, ये रिकॉग्नाइज करते हैं अलामगीर सेकंड, बहुत ही महत्वपूर्ण है, अलामगीर सेकंड को ये जो मुगल सम्राट जो है घोषित करते हैं। और यहाँ पर एक देखिए रोहिला चीफ होते हैं आपके नाजिबुद्दौला, तो जो आपके नाजिबुद्दौला है जो कि रोहिला के जो है प्रमुख थे, इनको जो है साम्राज्य के मीर बख्शी के रूप में जो है मान्यता दी जाती है। तो मीर बख्शी ये जो है साम्राज्य के इनको बना देते हैं। और देखिए ये जो रोहिला चीफ थे ना, नाजिब उद्दौला, इन्होंने क्या करना था, इन्होंने एक करना था personal supreme agent of Abdali, तो इन्होंने जो है अब्दाली के व्यक्तिगत सर्वोच्च एजेंट के रूप में जो कार्य करना था। अब देखिए सतारह सौ अठवंजा में क्या होता है, जो नाजिबुद्दौला होते हैं, नाजिबुद्दौला जो होते हैं, इनको मराठा प्रमुख रघुनाथ राव के द्वारा जो है एक्सपेल्ड कर दिया जाता है, इनको वहाँ से निष्कासित कर दिया जाता है या वहाँ से भगा दिया जाता है। और रघुनाथ राव के द्वारा ही पंजाब के ऊपर भी जो है सतारह सौ अठावन में कब्जा कर लिया जाता है। सतारह सौ उनासठ में क्या होता है, अहमद अहमद शाह अब्दाली दोबारा भारत आते हैं कि अब देखिए सीधी सी बात है कि जब इन्होंने जो है मराठा ने जो है पंजाब अपने अंडर कर लिया और इनके एजेंट को हटा दिया नजीबुद्दौला को, तो अहमद शाह अब्दाली जो है काफी इससे गुस्सा होते हैं। तो सतारह सौ उनासठ में ये दोबारा आते हैं, ये जो है मराठाओं से बदला लेने के लिए जो है सतारह सौ उनासठ में अहमद शाह अब्दाली जो है दोबारा से क्या करते हैं आपके भारत आते हैं। और सतारह सौ इक्यासी में क्या करते हैं, अहमद शाह अब्दाली जो है तीसरा जो युद्ध होता है पानीपत का, उसमें क्या कर देते हैं ये मराठाओं को जो है हरा देते हैं। और ये लास्ट ही आपका जो है अब्दाली का हमला रहता है, और लास्ट जो अब्दाली का हमला जो है फिर सतारह सौ सतासी में जो है भारत में होता है। तो आपने ध्यान रखना, तीसरा जो युद्ध था पानीपत का, ये सतारह सौ इक्यासठ में हुआ, पहले और दूसरे में आपको इसके बाद बताता हूँ। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके पानीपत की युद्ध। तो पानीपत का पहला युद्ध आपने ध्यान रखना, पानीपत का पहला युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ। एग्जैक्ट डेट वैसे याद रखने जरूरत नहीं है, पर आपने ध्यान इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को जो है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत आपका हुआ था। और पानीपत आपके हरियाणा में, अभी मैंने आपको मैप में बताया। तो इसमें क्या हुआ कि बाबर के द्वारा इब्राहिम लोदी को जो है हरा दिया गया था। पूरा नाम इनका जाहिरुद्दीन बाबर था। तो बाबर के द्वारा इब्राहिम लोदी को हराकर जो है दिल्ली, दिल्ली के ये राजा थे इब्राहिम लोदी, इनको हराकर जो है इब्राहिम लोदी को हराकर जो है मुगल साम्राज्य की नींव जो है भारत में रखी गई थी। तो पहला जो पानीपत का युद्ध आपने जरूर याद रखना, ये इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को बाबर और अहमद इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। इन्होंने क्या किया था, इसमें इब्राहिम लोदी को जो हरा दिया था, जो कि दिल्ली के राजा थे। तो दिल्ली के राजा इब्राहिम लोदी को हराकर भारत में मुगल साम्राज्य की नींव जो है बाबर ने रख दी। बाबर जो है फर्स्ट मुगल एम्परर थे भारत में। और देखिए दूसरा जो युद्ध है पानीपत का, ये आपका पांच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को आया। आपने सिंपली ये याद रखना कि पंद्रह सौ छप्पन में हुआ है। तो ये किस किस के बीच में है, उस दौरान दिल्ली के राजा कौन थे आपके, तो दिल्ली के देखिए राजा आपके समरत समरत हेमू थे। आ, इनका पूरा नाम समरत हेम चंद्रा विक्रमादित्य है, लेकिन इनको जल्दी हेमू के नाम से आपने आना तो आपने ये ज़रूर याद रखना कि पंद्रह में पानीपत का दूसरा युद्ध जो है दिल्ली के राजा हेमू और अकबर के बीच में हुआ था। बाद में हिंदू रूल वहाँ पर जो है सेटअप हो गया था बीच में दिल्ली में। तो हेमू और अकबर के बीच में हुआ था जिसमें क्या हो गया था कि अकबर ने इनको जो हरा दिया था। अकबर के इसमें फ़ेमस जनरल थे खान जमानान वन एंड बकरीम खान, ओके। तो इसमें दोबारा से फिर जो है अकबर ने जो अपना जो रूल है ये दिल्ली पे जो सेटअप किया था। तो ज़रूर आपने ध्यान रखना, पानीपत का पहला युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ। इसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा के जो है दिल्ली के राजा इब्राहिम लोदी को हराकर जो है मुगल साम्राज्य की नींव भारत में रखी थी। दूसरा युद्ध पंद्रह सौ छप्पन में हुआ, जिसमें अकबर ने जो है हेमू को जो है हराया था। और तीसरा जो युद्ध है ये सतारह सौ इकसठ में जो है अहमद शाह अब्दाली और मराठास के बीच में हुआ था, जिसमें अहमद शाह अब्दाली के द्वारा जो मराठास को जो है हराया गया था। और देखिए कई बार एग्जामिनेशन में ये पूछा जा सकता है, तो आप देखना ये एक मराठा अंपायर थे और ये जो अहमद शाह अब्दाली थे ये कौन से अंपायर के थे आपके? ये जो दुरानी जो अंपायर है, ये मैंने आपको पहले ही बताया, अहमद शाह दुरानी भी इनको बोलते हैं। दुरानी जो अंपायर था अफ़गानिस्तान, उनके बीच में ये हुआ था। और जो कमांडर जो चीफ थे मराठा आर्मी के, ये जो है आपके सदाशिवराव बाहू थे, तो बाहू के नाम से इनको जाना था, सदाशिवराव बाहू थे। इसके साथ साथ जो विश्वास राव और मल्हार राव होलकर भी इसमें जो शामिल थे, और दूसरी तरफ़ आपके अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह दुरानी थे। तो महत्वपूर्ण है ये तीनों तीनों बैटल पानीपत के, इनको ज़रूर आप याद रख लेना। अब देखिए यूपीएससी मेंस में एक बार क्वेश्चन ये पूछ लिया गया था कि पानीपत में इतने सारी युद्ध होने का क्या कारण है। जैसे फ़र्स्ट बैटल पानीपत पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ, बाबर और दिल्ली के राजा इब्राहिम लोदी के बीच में, जिसमें बाबर जीत गए। दूसरा जो है हेमू और अकबर के बीच में हुआ पंद्रह सौ छप्पन में, जिसमें अकबर जीत गए थे। और तीसरा जो है सतारह सौ इक्यासी में अहमद शाह अब्दाली या दुरानी अंपायर जो था अफ़गानिस्तान का, और जो मराठा जो थे इनके बीच हुआ, जिसमें आपके जो दुरानी अंपायर है अहमद शाह अब्दाली जीत गए। तो इतनी ज़्यादा बैटल या युद्ध होने का क्या कारण था आपके पानीपत में? तो देखिए मैं जल्दी जल्दी आपको ये रीजन बताऊँगा, मीन्स का ये क्वेश्चन बनता है। तो पानीपत की देखिए एक स्ट्रेटेजिक जो है आपकी जो है लोकेशन थी, एक रणनीतिक एक जो है यहाँ की जो है लोकेशन थी। आ, तो इसमें देखिए क्या था कि एक जो पार्टी जो होती थी हमेशा युद्ध के लिए, मैंने आपको भी बताया, वो जनरली जो है नॉर्थ वेस्ट या नॉर्थ से जो आक्रमण करती थी, खैबर पास से जो है होते हुए, ताकि वो दिल्ली के ऊपर जो है अपना होल्ड बना सके। और दिल्ली जो है उस दौरान जो है एक राजनीतिक राजधानी थी उत्तरी भारत की। तो देखिए अब टफ टेरेन से, टफ या रफ भूमि से जो है अपनी मिलिट्री को मूव करना करना जो है टफ होता था। जैसे एक तरफ़ देखिए आपके डेजर्ट थे राजस्थान के, राजस्थान में जो आपके मरुस्थल थे, आ, और इसके साथ साथ अगर हम हिमालय की बात करें तो वहाँ पर जो है आपकी जो है माउंटेन्स थी। उसके साथ साथ अगर हम बात करें तो नॉर्थन पार्ट्स में जो है आपके डेंस फॉरेस्ट भी थे।
जो कि काफ़ी रिस्की और इनको जो डिफ़िकल्ट रहता था। ऑन दी अदर हैंड अगर बात करें तो जो दिल्ली के जो राजा थे, ये कंसिडर करते थे पानीपत एक काफ़ी कंफर्टेबल और स्ट्रेटेजिक ग्राउंड, इसलिए यहाँ पर जो है लड़ना जो है प्रेफर करते थे। और पानीपत जो है काफ़ी ज़्यादा देखिए नज़दीक था, काफ़ी ज़्यादा प्रॉक्सिमिटी थी इसकी दिल्ली से, काफ़ी ज़्यादा जो है ये दिल्ली के नज़दीक था। इससे क्या हो जाता था कि जो भारत के जो राजा थे, इनको अपने हथियार मूव करने में या अपनी सेना को मूव करने में या सेना के लिए फूड सप्लाई मूव करने के लिए, टेंट मूव करने के लिए इनको आसानी हो जाती थी युद्ध के ग्राउंड तक। और ये इससे एक फ़ायदा ये भी हो जाता था कि जो कैपिटल जो राजधानी थी, ये जो है युद्ध के हाथों से जो बाहर रहती थी, क्योंकि युद्ध जो है दिल्ली से बाहर होता था। और पानीपत का जो आसपास का जो एरिया था, यहाँ पर आपके समतल जो है ग्राउंड थे, मैदान थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा सुटेबल रहता था आपके कैवलरी, आपकी कैवलरी यानी कि तोहफे वगैरह मूव करने के लिए जो है काफ़ी जो है सही रहता था। और इसके बाद देखिए ग्रैंड ट्रंक रोड जो है शेरशाह सूरी के द्वारा पंद्रह सौ चालीस से पैंतालीस में बनाया गया, ये भी महत्वपूर्ण है, इसको याद रखना आपने। तो ग्रैंड ट्रंक रोड जो शेरशाह सूरी के द्वारा पंद्रह सौ चालीस से पैंतालीस में बनाया गया, प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ग्रैंड ट्रंक रोड किसके द्वारा बनाया गया था, तो शेरशाह सूरी के द्वारा पंद्रह सौ चालीस पैंतालीस में ये बनाया गया था ग्रैंड ट्रंक रोड। तो इस ग्रैंड ट्रंक रोड के जो है रूट के ऊपर जो है पानीपत रहता था। तो इसलिए क्या होता था कि जो भी हमला करने वाले थे उनके लिए इजी हो जाता था कि यहाँ तक के लिए वो इजी जो है ट्रांसपोर्टेशन जो कर सकते थे। और मानसून जो होती थी, मानसून का सीजन आपको पता होना चाहिए कि जून टू सितंबर भारत में रहता है। साउथ वेस्ट हम मानसून इनको बोलते हैं क्योंकि इनकी डायरेक्शन जो है हमारे पर्सपेक्टिव से जो साउथ वेस्ट की जो है रहती है। आ, मैं आपको पहले कई बार डायरेक्शन बताता हूँ, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो इस डायरेक्शन से जर्नी आते हैं साउथ वेस्ट डायरेक्शन से हमारे पर्सपेक्टिव में, तो साउथ वेस्ट मानसून हम इनको बोलते हैं। तो साउथ वेस्ट जो मानसून है या जो मानसून का जो ड्यूरेशन है, जो कार्यकाल जो रहता था, इस एरिया में काफ़ी कम रहता था। ये जो है रेन शेडो रीजन में पड़ता था आपके जो है, हाँ, तो इसलिए क्या होता था कि यहाँ पर जो है रेनफॉल आपकी कम रहती थी, मानसून का शेड्यूल भी जो आपका जो है कम रहता था। और इसके साथ साथ देखिए जो आर्टिशन और जो स्मिथ जो थे इस रीजन में, इस क्षेत्र के, ये एक्सपर्ट्स थे in making warfare related material. तो जो भी यहाँ के आर्टिशन थे, जो जो भी थे आर्टिशन जो थे और स्मिथ जो थे, जो भी लोहार वगैरह थे इस एरिया में, तो ये क्या करते थे, ये जो है वार रिलेटेड जो मटेरियल्स था इनको बनाने में क्या थे, ये एक्सपर्ट थे। जो मिस्त्री थे यहाँ पर या जो आर्टिशन जो थे, ये जो है काफ़ी जो है आपके मटेरियल्स जो है इस तरह से जो है ये युद्ध से रिलेटेड जो मटेरियल्स हैं इनको जो ये बना लेते थे। तो देखिए काफ़ी ज़्यादा जो है ईजियर हो जाता था इनके लिए कि ये जो है बोथ पार्टीज़ को जो है जो है वार मटेरियल युद्ध का सामान पहुँचाने के लिए जो ये सही रहते थे। तो ये जरूर आपने ध्यान में रखना। पहली चीज़ क्या थी कि पानीपत की एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, लोकेशन थी और इसी जगह जो है युद्ध करना प्रेफर किया जाता था क्योंकि राजस्थान के डेजर्ट में जो है युद्ध करना संभव नहीं था, उसके ऊपर हिमालयाज थी, फिर डेंस फॉरेस्ट थे, तो वहाँ पर भी युद्ध करना संभव नहीं था। तो ये एक जो है फ्लैट ग्राउंड वाला एरिया किया जाता था। इसके साथ साथ इसकी काफ़ी ज़्यादा जो प्रॉक्सिमिटी जो दिल्ली के साथ जो रहती थी, एक दिल्ली के काफ़ी नज़दीक था। और ट्रांसपोर्टेशन जो है, चाहे वेपन्स की हो, चाहे सिपाहियों की हो, चाहे फूड सप्लाई की बात हो, खाने की सप्लाई की बात हो, युद्ध के मैदान तक ये जो है यहाँ से जो ईजी रहती थी। और यहाँ से राजधानी भी काफ़ी दूर रहती थी, तो राजा यहाँ पर जो प्रेफर करते थे युद्ध करना।
इसके साथ साथ पानीपत का जो आसपास का रीजन था, मैंने आपको पहले बता दिया कि ये जो है काफ़ी ज़्यादा समतल था, प्लेन था। और ग्रैंड ट्रंक रोड जो कि शेरशाह सूरी ने बनाया गया था, उसके ये जो है रूट पे ये जो है पानीपत पड़ता था। और मानसून रेनफॉल की जो ड्यूरेशन है यहाँ पर जो है काफ़ी शॉर्ट रहती थी अदर एरियाज के मुकाबले। और जो आर्टिशन जो और जो स्मिथ जो थे, यहाँ के जो मिस्त्री जो थे या जो कलाकार जो थे, इनके द्वारा जो है यहाँ पर वार रिलेटेड जो हथियार जो यहाँ पर बनाए जाते थे, वारफेयर बनाया जाता था, तो इससे भी जो है दोनों पार्टीज को जो है क्या होता था, फायदा होता था। अब देखिए weak rulers after Aurangzeb and internal challenge. तो देखिए औरंगजेब के बाद जो है बहुत से कमजोर जो है शासक आए, जो कि एक मुगल साम्राज्य की आंतरिक चुनौती बन गई थी। तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे जहांदर शाह की। तो देखिए जहांदर शाह का रूल मार्च सतारह सौ बारह से फरवरी सतारह सौ तेरह तक रहा। तो ये जहांदर शाह जो है आपके जुल्फिकार खान की सहायता से जो है राजा बने थे। तो देखिए अब जुल्फिकार की सहायता से ही बने थे, तो जुल्फिकार को इनके द्वारा जो अपना जो है प्रधानमंत्री जो है बनाया गया था, नियुक्त किया गया था। और इनके द्वारा देखिए इजारा सिस्टम जो है इनके द्वारा जो इजारा प्रणाली जो है इनके द्वारा जो शुरू की गई थी आपके जुल्फिकार के द्वारा, ताकि जो फाइनेंशियल जो कंडीशन है, जो वित्तीय जो स्थिति है राजा की या साम्राज्य की, इसको जो साम्राज्य की जो वित्तीय जो स्थिति है उसको जो सुधारा जा सके। और जहांदर शाह के द्वारा जो अबॉलिश कर दिया गया था जजिया। तो दो चीजें देखिए हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, हम एक जजिया और एक इजारा सिस्टम, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो चलो हम बात करेंगे इजारा सिस्टम की। तो इजारा सिस्टम में क्या होता था कि जो सरकार जो है ये किसी तीसरे को, किसी तीसरे पक्ष या बिचौलिए को जो क्या करती थी, राजस्व इकट्ठा करने के लिए जो है राजस्व इकट्ठा करने का जो है अधिकार देती थी। और किसके बदले देती थी, in return to got an assured sum from the third party. तो एक तीसरे पक्ष से एक सुनिश्चित राशि प्राप्त करने के बदले जो है उनको क्या कर देती थी, रेवेन्यू कलेक्ट करने की या टैक्स कलेक्ट करने की जो है आपके राइट देती थी। तो जो थर्ड जो पार्टी थी ये लिवाई कर, कर सकती any percent of tax on the people. जो तीसरा जो पक्ष है ये लोगों पर किसी भी प्रतिशत का जो है कर लगा सकता था, क्योंकि ये भी एक इस इजारा सिस्टम की कमी थी कि इसमें कोई भी कंट्रोल जो है मुगल्स अपने पास नहीं रखते थे। तो ये जो आपकी मिडिल मैन होते थे, जो बिचौलिए जो होते थे, ये काफी ज्यादा कर जो है लगाते थे। इसके बाद है आपका देखिए जिजिया टैक्स, है इसको जजिया कर भी बोलते हैं। तो ये जनरली हिंदुओं और गैर मुस्लिम पर ये लगाया जाता था। तो देखिए इसमें क्या होता था, ये इसलिए लगाया जाता था क्योंकि राजा क्या होते थे जनरली जो है मुस्लिम शासक होते थे। तो मुस्लिम शासक के द्वारा गैर मुसलमानों को प्रदान की गई सुरक्षा के बदले इस शुल्क को लगाया जाता था, जिसमें गैर मुसलमानों के लिए सैन्य सेवा में छूट, कुछ सांप्रदायिक स्वायत्तता के साथ गैर मुस्लिम विश्वास का अभ्यास करने की अनुमति के रूप में जो है इस कर को जो है समझा जाता था। यानी कि उनको इजाजत दे दी जाती थी कि आप ये सारी चीजें जो है कर सकते हैं, आप अपने धर्म को फॉलो कर सकते हैं। तो अपनी कम्युनल ऑटोनॉमी अपनी मुस्लिम स्टेट में देने के बदले जो है ये जजिया जो टैक्स जो है लगाया जाता था।
और देखिए एक मटीरियल प्रूफ भी होती थी non Muslim submission to Muslim state and its law. तो गैर मुसलमानों द्वारा मुस्लिम राज्य और उनके कानूनों के प्रति समर्पण के भौतिक प्रमाण के रूप में जो है इसको जो है माना जाता था जजिया कर को। तो देखिए पंद्रह में जो तीसरे जो थर्ड जो मुगल एम्परर थे अकबर, इनके द्वारा जजिया को अबॉलिश कर दिया था। देखिए पहले थे आपके बाबर, फिर दूसरे आए आपके पास हुमायूं और तीसरे थे अकबर। तो अकबर के द्वारा पंद्रह में इसको क्या कर दिया गया था, इसको समाप्त कर दिया गया था। और सोलह में जो है औरंगज़ेब ने यह डिसाइड किया था कि मैं दोबारा से जो है जजिया टैक्स को जो है लगाऊँगा नॉन मुस्लिम्स के ऊपर। तो सोलह में औरंगज़ेब ने सैन्य सेवा के बदले गैर मुस्लिमों पर जजिया कर को फिर से लागू करने का जो फैसला किया था। और ये जो फैसला था इसकी बहुत सारे हिंदू शासकों और मुगल दरबार के अधिकारियों द्वारा जो है आलोचना भी की गई थी, इसको जो है क्रिटिसाइज जो है किया गया था। अब देखिए नेक्स्ट हम बात करेंगे थोड़ी सी फर्रुखसियार की। तो फर्रुखसियार देखिए सतारह सौ तेरह से उन्नीस तक रहे। तो इन्होंने क्या किया, जहांदार शाह को मार के जो है अपने शहीद बदर के, शहीद बदर अब्दुल्ला खान और हुसैन अली जिनको किंग मेकर्स भी बोला गया इसके लिए, इनकी सहायता से इन्होंने क्या किया, जहांदार शाह को मार दिया और खुद क्या बन गए, ये राजा बन गए। और इनके द्वारा जो फॉलो की गई policy of religious tolerance by abolition jizya and pilgrimage tax. तो देखिए इनके द्वारा देखिए रिलीजियस टॉलरेंस का मतलब हुआ धार्मिक सही सहिष्णुता की इनके द्वारा जो है नीति जो है फॉलो की गई। तो रिलीजियस टॉलरेंस या धार्मिक सहिष्णुता की नीति को इनके द्वारा जो फॉलो किया गया, इसके तहत इन्होंने जजिया और जो भी आपके पिलग्रिमेज या जो ये तीर्थयात्री ऊपर जो कर जो लगाए जाते हैं उन सबको जो इनके द्वारा जो समाप्त कर दिया गया। और सबसे ज्यादा ये जाने जाते हैं अपने फर्रुखसियार फरमान के द्वारा, जिसको मैग्ना कार्टा ऑफ the company बोला जाता है। तो सतारह सौ सतारह में इनके द्वारा क्या किया गया, फरमान दे दिया गया ब्रिटिश ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। और सतारह सौ उन्नीस में क्या होता है, जो सही जो ब्रदर होते हैं पेशवा बाजीराव विश्वनाथ की सहायता से जो है इनको जो है इनके पद से जो है इनके सिंहासन से हटा देते हैं। बाद में देखिए इनको जो है अंधा कर दिया जाता है और बाद में मार भी दिया जाता है। तो पहली बार इतिहास में ऐसा होता है पूरे मुगल साम्राज्य या मुगल राजाओं के इतिहास में कि किसी एम्परर को, किसी राजा को जो है उनके नोबल, उनके सरदारों के द्वारा जो है मारा जाता है। नोबल सामंत को भी बोलते थे या सरदारों को बोलते हैं, सामंत सरदारों, तो सरदार के द्वारा जो है इनको, इनके ही सरदारों के द्वारा इनको जो मारा जाता है इतिहास, मुगल साम्राज्य के इतिहास में पहली बार ऐसा होता है। उसके बाद देखिए मोहम्मद शाह का एक महत्वपूर्ण नाम है, सतारह सौ उन्नीस सौ अड़तालीस तक ये जो है आपके राजा रहे। तो इनको देखे रंगीला भी जो है बोला जाता है। और ये इनका देखिए काफी ज्यादा लग्जरियस जो है लाइफस्टाइल था, काफी विलास, विलासतीपूर्ण, विलासितापूर्ण जीवन ये शैली ये व्यतीत करते थे, इसके लिए इनको रंगीला की उपाधि जो दी गई थी। तो मोहम्मद शाह की अगर हम बात करें तो मोहम्मद शाह ने क्या किया, निजाम मुल्क की सहायता से क्या किया, शहीद ब्रदर्स को जो है मार दिया। और सतारह सौ चौबीस में देखिए निजाम उल मुल्क के द्वारा बहुत महत्वपूर्ण है, सतारह सौ चौबीस में निजाम उल मुल्क के जो है वजीर बन जाते हैं आपके मोहम्मद शाह के, मुगल सम्राट मोहम्मद शाह के। और इनके द्वारा जो है इंडिपेंडेंट जो स्टेट जो है हैदराबाद, एक स्वतंत्र राज्य हैदराबाद की इनके द्वारा जो स्थापना की जाती है। तो ये महत्वपूर्ण डेट है, हमने ध्यान सतारह सौ चौबीस में निजाम उल मुल्क के द्वारा जो है इंडिपेंडेंट स्टेट जो है हैदराबाद, स्वतंत्र राज्य हैदराबाद की स्थापना की जाती है। सतारह सौ सतासी में क्या हो जाता है कि जो मराठा पेशवा होते हैं बाजीराव प्रथम, इनके द्वारा जो है दिल्ली के ऊपर जो हमला कर दिया जाता है अपनी छोटी सी 500 जो इनकी जो हॉर्स सेना थी 500 घुड़सवारों की छोटी सी सेना के साथ ये जो है दिल्ली के ऊपर जो सतारह सौ सैंतीस में बाजीराव फ़र्स्ट क्या करते हैं, आक्रमण कर देते हैं। अब सतारह सौ उनतालीस में क्या होता है, सतारह सौ उनतालीस में नदीर शाह क्या करते हैं, डिफीट करते हैं मुगल्स को in the battle of Karnal. तो सतारह सौ उनतालीस में नदीर शाह जो है करनाल की लड़ाई में जो है मुगलों को जो है हराया जाता है। ये ऑलरेडी प्रीवियस स्लाइड्स में पढ़ चुके हैं कि सतारह सौ उनतालीस में जो आपके नदीर शाह हैं ये करनाल के युद्ध में जो है इनको हरा देते हैं और ये मोहम्मद शाह को जो है कैद करके जो अपने साथ जो है ले जाते हैं और इसके साथ इनको जो ये बंदी बना लेते हैं। और इसके साथ साथ जो इंडस के वेस्ट में, सिंधु के पश्चिम में जो क्षेत्र जो होते हैं उनको जो पर्शियन एम्पायर में जो है इनके द्वारा जो मिला दिया जाता है। किसके द्वारा? आपके नदीर शाह के द्वारा। अगले बात करेंगे शाह आलम सेकंड की। तो शाह आलम सेकंड का टेन्योर सतारह सौ उनासी से अठारह सौ छह तक रहा। तो इनके दो गेन के दौरान आप ध्यान रखना ये मुगल एम्परर थे, इनके रिगेन के दौरान जो है तीसरा युद्ध जो पानीपत का सतारह सौ इक्यासी में अहमद शाह दुरानी, अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में हुआ। इसके साथ साथ बैटल ऑफ बक्सर, बक्सर का युद्ध सतारह सौ चौसठ में हुआ। और सतारह सौ पैंसठ में बक्सर के युद्ध के बाद जो है इलाहाबाद की संधि या ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद जो है होती है अगस्त सतारह सौ पैंसठ में, जिसकी शर्तों के अनुसार जो है आ, इनको जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की जो है प्रोटेक्शन के अंडर ले लिया जाता है और इनको इलाहाबाद में जो ठहरा दिया जाता है। तो ध्यान रखना सतारह सौ पैंसठ में बक्सर के युद्ध के बाद जो है इलाहाबाद की संधि जो है अगस्त सतारह सौ पैंसठ में होती है, जिसकी शर्तों के अनुसार उन्हें ईस्ट इंडिया कंपनी के संरक्षण में ले लिया जाता है और इलाहाबाद में रहने के लिए जो भेज दिया जाता है। अब देखिए जो शाह आलम सेकंड थे इनका थोड़ा सा हम टेन्योर जरूर याद सतारह सौ उनासी अठारह से, और ये जो दो जो युद्ध है तीसरा पानीपत का युद्ध सतारह सौ इक्यासठ और बक्सर का सतारह सौ चौसठ, ये आपने याद रखना है। तो इसके बाद ये क्या करते हैं, बैटल ऑफ बक्सर के बाद एक ये क्या करते हैं, एक फरमान जो है इशू करते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण फरमान होता है। एक फरमान को देखिए, एक आपके फरमान एक राजशाही एक जो है फरमान होता है, एक आदेश ही आप इसको मान सकते हैं। तो इनके द्वारा एक फरमान जो है जारी किया जाता है, जिसमें क्या किया जाता है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, इसको बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी राइट्स दे दिए जाते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। उनको राजस्व एकत्रित करने का अधिकार दे दिया जाता है। दीवानी राइट्स का मतलब है कि अब कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है इतिहास का कि इनको बंगाल, बिहार और उड़ीसा के जो दीवानी राइट्स मिल जाते हैं, वहां का कर एकत्रित करने के, राजस्व कर एकत्रित करने के इनको जो अधिकार जो है मिल जाते हैं। और सतारह सौ बहत्तर में क्या होता है, मराठा इनको क्या करते हैं, अपने साथ जो दिल्ली ले जाते हैं। किसको? आपके शाह आलम सेकंड को, जो मुगल एम्परर थे, मुगल जो राजा थे शाह आलम सेकंड, सतारह सौ बहत्तर में मराठा क्या करते हैं, इनको अपने साथ जो दिल्ली ले जाते हैं, जहां पर अठारह सौ तीन तक रहते हैं। लेकिन अठारह सौ तीन में दोबारा से क्या करते हैं, ये जो है जो प्रोटेक्शन जो इंग्लिश की उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। अठारह सौ तीन में दोबारा से क्या करते हैं, दौलतराव सिंधिया की हार के बाद जो है ये फिर से जो आपने मतलब after the defeat of Daulat Rao Scindia की डिफीट के बाद जो है अठारह में दोबारा से जो है अंग्रेज़ों अंग्रेज़ों का जो संरक्षण है, उसको स्वीकार कर लेते हैं। बाद में जो है जितने भी मुगल जो आपके राजा हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ पेंशनर बन जाते हैं, इंग्लिश के पेंशन भोगी ही बनकर रह जाते हैं बाद में। अकबर सेकंड अठारह से अठारह तक मुगल एम्परर रहे। इनके टेन्योर की बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि जो राजा राममोहन राय है, इनका नाम ऐसे राममोहन राय था तो इनके द्वारा जो है रा, राजा राममोहन राय को जो राजा की जो है उपाधि दी जाती है, राजा का टाइटल दिया जाता है। और 1835 में क्या होता है, जो जो क्वाइन जो थे, जो bearing the name Mughal emperors ये स्टॉप हो जाता है अठारह में मुगल बादशाहों के नाम वाले सिक्के जो है बंद कर दिए जाते हैं। तो इस तरह से धीरे धीरे देखिए हम पढ़ रहे हैं कि किस तरह से पतन भी जो है मुगल साम्राज्य का होता है। उसके बाद अगर हम लास्ट मुगल एम्परर की बात करें, लास्ट या अंतिम मुगल राजा की बात करें तो ये आपके बादशाह ज़फ़र थे अठारह सैंतीस से सतावन तक। तो देखिए जो है आपके अंतिम जो है राजा थे। तो अठारह सौ के विद्रोह के दौरान इनको जो है पूरे समस्त भारत का राजा घोषित करने का जो एक निरर्थक जो है प्रयास किया गया था। लेकिन बाद में देखिए इनको जो है कैप्चर कर लिया गया था, पकड़ लिया गया था और रंगून भेज दिया गया था, जहाँ पर अठारह सौ बासठ में इनकी जो है मृत्यु हो गई थी। तो हम देखना बहादुर शाह ज़फ़र की मृत्यु जो है रंगून में हुई थी और इनकी कब्र भी जो है हमें रंगून में ही देखने को मिलती है। और लीगल टर्म्स में अगर बात करें तो Mughal empire came to end on first November 1858 with the declaration of the Queen Victoria. तो देखिए फ़र्स्ट नवंबर अठारह को क्या होता है, महारानी विक्टोरिया की घोषणा के साथ जो है मुगल साम्राज्य जो है भारत में अंत हो जाता है कानूनी दृष्टि से। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि कानूनी दृष्टि से मुगल साम्राज्य का अंत भारत में कब हुआ था, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को ये जो है हुआ था। अब देखिए मेंस पर्सपेक्टिव से आपसे पूछा जा सकता है कि causes of the decline of the Mughal empire, यानी कि मुगल साम्राज्य के पतन के क्या कारण थे। तो पहला था कि प्रोसेस ऑफ़ डिसइंटीग्रेशन, यानी कि डिसइंटीग्रेशन की प्रोसेस जो है विघटन की प्रक्रिया इनके समय में जो शुरू हो गई थी। औरंगज़ेब के शासन के काल के दौरान ही ये विघटन की प्रक्रिया शुरू हो गई थी, लेकिन सतारह सौ सात में जैसे ही औरंगज़ेब की डेथ होती है उसके बाद ये जो है गति पकड़ लेती है। और देखिए जो सक्सेसर्स होते हैं औरंगज़ेब, औरंगज़ेब के बाद जितने भी होते हैं उत्तराधिकारी आते हैं तो कोई भी इसमें योग्य शासक नहीं होता है, तो साम्राज्य का पतन जो है कंटिन्यू रहता है। और औरंगज़ेब के बाद देखिए जितने भी आपके अधिकांश जो सम्राट जो आते हैं वो अयोग्य होते हैं, कमज़ोर होते हैं और आपके जो है वो भोग विलास में जो है पड़े रहते हैं। तो इनके दौरान क्या होती है, जो विघटन की जो प्रक्रिया है ये और ज़्यादा जो है तेज हो जाती है और अंततः मुगल साम्राज्य का जो बाद में पतन हो जाता है। तो इसमें एक बहुत बड़ा कारण था शिफ्टिंग एलिजियंस ऑफ़ जमींदार, तो जमींदारों की बदलती निष्ठा भी एक बहुत बड़ा कारण बनी। तो देखिए दो क्लासेस जो है शेयर करती थी power of the state with the emperor during the medieval period. इसमें एक जमींदार थे और जो एक नोबल थे। ध्यान रखना मध्यकालीन युग के दौरान जो है दो वर्ग जो, जो है मुगल सम्राट के साथ जो राज्य की शक्ति जो है साझा करते थे। इसमें एक तो थे जमींदार और दूसरे थे कुलीन वर्ग, नोबल्स को कुलीन वर्ग या सामंत वर्ग भी जो बोल दिया जाता है। तो जमींदार जो है अपनी भूमि के वंशानुगत मालिक थे। तो जमींदार क्या होते थे, अपने भूमि के हेरिडिटरी ओनर्स होते थे, पीढ़ी दर पीढ़ी ये जो है उसके क्या होते थे, मालिक होते थे। और अगर अगली बात करें तो इनके द्वारा जो है वंशानुगत या पीढ़ी दर पीढ़ी जो है कुछ जो है विशेष अधिकार जो है क्या किए जाते थे, इंजॉय किए जाते थे। और इनको देखिए राइस रईस, राजाज, ठाकुर, खुद या देशमुख के नाम से जाना जाता था। अब देखिए ये जो जमींदार होते थे, इनके द्वारा काफ़ी महत्वपूर्ण जो एक स्थान जो एम्पायर में रखा जाता था। ये देखिए क्या क्या कार्य करते थे, कलेक्शन ऑफ़ रेवेन्यू यानी कि जो राजस्व है इसको संग्रह करने का ये कार्य करते थे। इसके साथ साथ ये लोकल एडमिनिस्ट्रेशन में जो कि स्थानीय प्रशासन था उसमें ये मदद करते थे। और मेंटेनेंस ऑफ़ द सोल्जर्स या ये जो है सैनिकों को भी जो है, सैनिकों की भी देखभाल में जो है ये जो है कार्य करते थे। देखिए मुगल्स के द्वारा कोशिश की गई कि इनकी पावरों को जो है कम किया जाए, इनकी शक्तियों को कम किया जाए जमींदारों की, और डायरेक्ट जो है कॉन्टैक्ट जो है किसानों के साथ बनाया जाए, किसानों के साथ एक डायरेक्ट कॉन्टैक्ट बनाए, लेकिन ये जो है अपनी इसमें जो सक्सीड नहीं हो पाते हैं। और देखिए औरंगज़ेब के ही कार्यकाल की अगर हम बात करें तो जमींदारों की जो पावर इन्फ्लुएंस है उसमें काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हुई थी। जो भी जमींदार थे उनकी शक्ति और प्रभाव में जो है उल्लेखनीय जो वृद्धि औरंगज़ेब के कार्यकाल में हुई थी। और बिगेस्ट फेल आउट जो है इसका जो है was that regional authorities were encouraged. तो सबसे बड़ा जो नतीजा इसका ये हुआ कि जो क्षेत्रीय जो वफादारी को जो इसमें जो बढ़ावा मिलना शुरू हो गया। और जब भी देखिए आपको पता है कोई भी रीजनल लीडर्स उभरते हैं, रीजनल पावर उभरती है, तो रीजनल किंगडम भी बनना शुरू हो जाता है, जिसमें हम मराठा किंगडम या हैदराबाद किंगडम इस तरह से हम देख सकते हैं। नेक्स्ट बात करें कि जागीरदारी क्राइसिस की, तो जागीरदारी क्राइसिस भी देखिए इनके समय में जो है चली हुई थी। तो नोबिलिटी देखिए कंप्राइज करती peoples who were either assigns large jagirs और mansab appointed subedar of the Mughal sabhas and give the responsibility maintaining these. और मुगल साम्राज्य का ध्यान रखना, मुगल साम्राज्य को रूल ऑफ़ द नोबिलिटी कुलीन वर्ग का रूल या सामंत वर्गों का रूल भी बोला जाता था, क्योंकि बहुत सारे जो नोबल्स हैं ये सेंट्रल रोल जो है साम्राज्य के प्रशासन में जो है निभाते थे। तो ये जितने भी आपके कुलीन वर्ग थे ये बाद में इतने शक्तिशाली हो गए कि इनके द्वारा अपने इंडिपेंडेंट किंगडम जो है बाद में शुरू या बाद में स्थापित कर दिए गए थे। डिविजननेस जो है बाद में नोबिलिटी में जो देखने को मिलती थी और रिलीजन, होमलैंड और ट्राइब को देखते हुए, तो इनके द्वारा फिर बाद में देखिए अपने किंगडम जो बना दिए गए थे। इसके साथ हम बात करें mutual rivalry, jealousy and contest for the power among the various groups during the rule of later Mughals in the absence of strong central leadership not only reduced the prestige of the empire but also contributed to the decline of the empire. इनकी बाद में देखिए मुगलों के शासन के दौरान मज़बूत केंद्रीय नेतृत्व का जो है इसमें अभाव था। जो केंद्रीय नेतृत्व था जिसमें मुगल एम्परर थे आपके खुद सेंटर में, ये काफ़ी कमज़ोर हो चुके थे और विभिन्न समूहों के बीच में क्या था, आपसी जो है आपकी लड़ाइयाँ जो चली हुई थी, ईर्ष्याएँ थी इनके बीच में, और सत्ता के लिए जो है अलग अलग ग्रुपों में समूहों में क्या चल पड़ी थी, प्रतिस्पर्धा चल पड़ी थी। इससे देखिए सम्राट की प्रतिष्ठा भी कम हुई और इसके साथ साथ जो है सम्राट के पतन में भी इनके द्वारा योगदान हुआ। राइज ऑफ़ रीजनल एस्पिरेशन देखिए तो क्षेत्रीय आकांक्षाओं का उदय मैंने आपको पहले बता दिया, क्षेत्रीय समूह जो है आपके शक्तिशाली हुए और इनके द्वारा मुगलों को चुनौती दी गई और अपने अलग किंगडम बनाए गए, जैसे कि जाट हो गए, सिख हो गया, मराठा हो गए। तो जाट, सिख और मराठा के द्वारा बाद में जो अपने अपने साम्राज्य स्थापित किए। और मराठा के द्वारा देखिए मराठा लगातार जो है मुगलों के जो प्रबल शत्रु जो बनते जा रहे थे और इनका देखिए उद्देश्य रहता था कि इनका उद्देश्य सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है महाराष्ट्र रीजन तक या महाराष्ट्र के क्षेत्र को ही नियंत्रण पाने तक सीमित ही नहीं था। जल्दी ही ये जो है पूरे भारत में जो है आपके सरदेशमुखी और चौथ वसूलने के लिए जो है मुगल सम्राट से जो है कानूनी मंजूरी लेने लेना ये जो है चाहते थे। तो देखिए सरदेशमुखी होता है वन बाई टेंथ, यानी कि जो भी आपकी फ़सल होती है किसानों की, उसका वन बाई टेंथ जो है राजा को दिया जाएगा और चौथ में वन बाई फोर्थ दिया जाता था। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, सरदेशमुखी में वन बाई टेंथ और चौथ में वन बाई फोर्थ। इकोनॉमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स की थोड़ी सी अगर हम बात करें तो आर्थिक और जो उनकी प्रशासनिक जो समस्याएँ थी उसमें क्या था, तो number of amirs and their ranks और mansab had increase sharply over time. तो देखिए समय के साथ अमीर और उनके रैंक या मनसबों की संख्या में जो है तेजी से वृद्धि हुई थी। तो देखिए जैसे जैसे प्रशासन में बहुत ज़्यादा लोग हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा रैंक्स हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा अमीर हो जाते हैं, तो उस प्रशासन को या उस एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल करना भी जो टफ होता है। और there was little land left to be distributed among the jagirs. तो देखिए जागीर के रूप में देखिए लैंड्स को दिया जाता था, तो उनके बीच जागीर के रूप में वितरित करने के लिए जो बहुत कम भूमि जो इसके लिए जो है बची थी। तो यही आपकी जागीरदारी क्राइसिस थी, बहुत सारे रंग आपके बन गए थे। तो और राजा उस दौरान क्या करते थे, वेतन के रूप में क्या करते थे, जागीर के रूप में जो है क्या करते थे, भूमि जो है लोगों को जो दे देते थे। अब तो उतनी बची नहीं थी। और जब देखिए इस समस्या को जो है सुलझाने की कोशिश की थी, तो जो जागीर की जो प्रॉब्लम थी उसको सुधारने के लिए और इनकम जो जागीर से बढ़ाने के लिए जो है औरंगज़ेब ने जो है कोशिश की थी। तो औरंगज़ेब ने लेकिन क्या किया, औरंगज़ेब ने ग्राउंड लेवल पे ना करके इसको रिकॉर्ड के ऊपर ही जो है इसको करने का प्रयास किया, लेकिन ये जो है आपकी कोई सक्सेसफुलनेस नहीं हो पाई। और बाद में अल्टीमेटली क्या हुआ कि जो पिजेंट्री है, जो किसान हैं, इनके ऊपर जो है दबाव जो है इनके ऊपर जो है बढ़ता रहा, क्योंकि अधिक राजस्व प्राप्त करने के लिए या पैसा प्राप्त करने के लिए क्या करते थे, जो अमीर जो थे ये किसानों पर जो है दबाव डालकर जो उनकी जागीरदारों से जो आय जो है बढ़ाने की जो कोशिश करते। और देखिए नेचुरली जब मुगल एम्पायर था, साम्राज्य था, तो युद्ध भी होते थे। इसके साथ साथ जो इनका जो लाइफ स्टाइल था ये काफ़ी ज़्यादा जो है लग्जरियस था, काफ़ी विलासपूर्ण ये जो जीवन शैली जो इनकी रहती थी। और इसके साथ साथ जो खलीसा जो भूमि है, खलीसा जो लैंड था, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा जो कमी आई थी। तो इन सबसे क्या हुआ कि जो ट्रेजरी जो थी, राजकोष था सम्राट का या साम्राज्य का, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है बर्डन आ गया था, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बोझ आ गया था। तो इसका रिजल्ट ये रहा कि expenditure of state much exceeds income. तो जो परिणाम ये हुआ कि राज्य का जो व्यय है उसकी आय से जो अधिक होने लगी। तो नेचुरली जब भी आपका जो व्यय है वो आपकी आमदनी से ज़्यादा होगा तो ये पतन का ही कारण बनता है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण कारण जो है रहा मुगल साम्राज्य के पतन का। थोड़ा सा हम ध्यान रखना महत्वपूर्ण है, खलीसा लैंड क्या होता है, तो खलीसा लैंड देखिए एक ऐसी भूमि होती है जो कि सीधे सीधे जो आपके जो है मुगल साम्राज्य के जो है स्वामित्व में जो है होती है। और इस भूमि से जो भी रेवेन्यू, जो भी राजस्व एकत्रित किया जाता है, ये राजा की निजी खजाने में जो भेजा जाता था। और ये जो देखिए आपकी आर्थिक और जो प्रशासनिक जो समस्या थी ये औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद जो और ज़्यादा जो आपकी बढ़ गई। और देखिए जब शासक कमजोर और असक्षम थे तो साम्राज्य, और देखिए साम्राज्य देखिए काफी विशाल हो गया था, लेकिन लेकिन शासक जो थे आपके कमजोर और सक्षम थे। तो इससे क्या हुआ कि इसको केंद्रित करने वाली प्रणाली जो है कुशलतापूर्वक जो है प्रशासित नहीं नहीं हो पाई थी। तो इससे क्या हुआ कि डिसइंटीग्रेशन जो है आपकी एम्पायर की शुरू हो गई, अलग अलग जो है इंडिपेंडेंट स्वतंत्र राज्य स्थापित होना जो है शुरू हो गए। और देखिए राइज ऑफ़ रीजनल स्टेट्स की मैंने आपसे पहली बात की है कि क्षेत्रीय राज्यों का जो उदय हुआ उसमें कुछ एक सक्सेसर जो है, कुछ एक स्टेट थे, उत्तराधिकारी कुछ एक जो है राजा थे। इसमें देखिए आपके एग्जाम्पल है अवध, बंगाल और हैदराबाद, तो ये अलग जो है आपके उत्तराधिकार वाले ये राज्य जो है आपके जो है सेटअप हो गए थे। तो ये जो थी ये क्या थे आपके प्रोविंसेस थे, मुगल प्रोविंस थे, ये मुगल प्रांत थे। ये बाद में क्या हो गया आपके एक अलग अलग साम्राज्य के रूप में इनके जो गवर्नर थे मुगल के, यहाँ पर जो मुगल के गवर्नर थे उन्होंने क्या कर दिया, अपने आप को राजा घोषित कर दिया। तो ध्यान रखना इसमें अवध, बंगाल और हैदराबाद इस तरह के कुछ एग्जाम्पल है। उसके साथ देखिए कुछ इंडिपेंडेंट किंगडम भी जो है उभर के आए, कुछ स्वतंत्र राज्य के रूप में भी जो है आए। तो कुछ प्रांतों पर पर जो है मुगलों की जो कंट्रोल था वो क्या था, काफी अस्थिर था, काफी अस्थिर था। इसके कारण क्या हुआ कि वहाँ पर जो है जो है अलग जो है राज्य स्थापित हो गए, जैसे मैसूर, केरला एंड राजपूत स्टेट्स कुछ सेटअप की, और कुछ न्यू स्टेट्स भी थी। तो नए राज्य ये मुगल राज्यों के खिलाफ विद्रोहियों द्वारा स्थापित किए गए। तो मुगल साम्राज्य के विरुद्ध नए राज्य जो स्थापित मराठा, सिख और जाट के जो राज्य हैं ये मुगल साम्राज्य के विरोध में जो ये सेटअप हुए। नेक्स्ट लेक्चर में देखिए हम सर्वे ऑफ़ रीजनल किंगडम्स हम करेंगे और आगे इस चैप्टर को जो हम डिस्कस करेंगे। So that's the end for this video friends. आप इसी तरह से जो है लगातार जो है चैप्टर वाइज जो है इन लेक्चर्स को देखते रहिए और मिलते हैं जल्दी ही अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय।